ट्रेडर्स एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है, 250 क्वांटिटी करने वाले हैं हम। ज़्यादा नीचे आ गया क्या ये? थोड़ा सा ऊपर चाहिए था एक्चुअली हमको, ये अराउंड 260 लेवल्स के आसपास। वेट करते हैं, वेट करते हैं, ज़्यादा नीचे नहीं गिरना चाहिए, नहीं तो फॉल डाउन कर देगा वो। 260 के आसपास एक काम करते हैं हम लोग, 54 पे रखते हैं शॉर्ट के लिए। चलिए 54 हमारा ये ऑर्डर है 54 पे। हम्म, ये दे नहीं रहा है, मॉडिफाई करना पड़ेगा। देखिए 14 पॉइंट्स डाउन मिला हमको। Stop loss and target actually मैंने यहाँ पर प्लान किया हुआ है ऑलरेडी, बट हमारा शॉर्ट नीचे हो चुका है, तो शॉर्ट किया हमने ऑलमोस्ट 40 पे, 54 पे ट्राई किया उसने बट नहीं दिया। ओके, टेलीग्राम पे भी अपडेट कर दिया मैंने, शॉर्ट एंट्री ली है हमने। टाइमिंग तो आपको पता चल गया होगा 115। स्टॉप लॉस अगर हम बात करें 350 का स्टॉप लॉस ठीक रहेगा एंड, uh, उसके अगेंस्ट में हम टारगेट देने वाले हैं थोड़ा सा इससे पहले 125 का टारगेट एंड 350 का हमारा स्टॉप लॉस, दोनों लगा देते हैं traders. Exit S L M 350 will be our stop loss and, uh, इसके अगेंस्ट में टारगेट जो हमारा 125 का है, एग्जिट लिमिट 125, ये 125 का हमारा टारगेट भी यहाँ पर लगा दिया है। लेट्स सी, ऑलमोस्ट 6000 के आसपास लॉस चल रहा है। स्टे ट्यून ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ट्रेडर्स आई होप आपने कल टेलीग्राम पे बहुत ही डिटेल चीज़ मैंने लिखी हुई थी, ऑब्जर्वेशन लिखा हुआ था, आपने वो रीड किया होगा। अच्छे अच्छे सेटअप्स के ऊपर 100 पॉइंट्स प्लस हमको यहाँ पर विक, विक की वजह से हमको यहाँ पर सेटअप्स पे 100 पॉइंट टारगेट नहीं मिल रहा है। तो अब इसमें क्या होगा, like what we have to do, solutions just जो मैं जनरली बैठ के सोच रहा था तो सॉल्यूशन इसमें ये निकल के आता है कि अब इतना मोमेंटम नहीं हो रहा है और जब तक विक ऊपर नहीं आती है तब तक we have to increase the quantity. Increase करेंगे क्वांटिटी तो चलो हम लोग 70-80 पॉइंट्स पे निकल सकते हैं, बट वो बिजनेस के हिसाब से लाइक लॉन्ग टर्म के हिसाब से वो सॉल्यूशन नहीं है, तो उसको मैंने एज ऑफ नाउ होल्ड पे रखा है। क्वांटिटी चाहे तो मैं इसका 500 भी क्वांटिटी ले सकता हूँ एट डेट मच कैपिटल, बट उसका सॉल्यूशन ये नहीं निकल के आ रहा है, लाइक फेवरेबल सॉल्यूशन मुझे नहीं लग रहा है। सो व्हाट हैव डिसाइडेड, थोड़ा टाइम अब इतना ही चलने दूंगा मैं, 250 300 250 300 तक चलने देंगे और टारगेट्स देखते हैं। अगर विक थोड़ा इंप्रूवमेंट आता है तो हम लोग टारगेट्स बड़ा रखेंगे, रेस्ट नहीं तो 100 के आसपास रखना पड़ेगा। ये आई थिंक कुछ ना कुछ तो एक्शन लेना ज़रूरी है सेबी को और ले सकते हैं। जब तक कैसा है कि हम लोग के गवर्नमेंट और बीइंग अ इंडियन, ऐसा मैं बोल रहा हूँ कि हम लोग के साथ जब तक जब सीरियसनेस तक नहीं पहुँचती है ना, पेनिट्रेशन तक पॉइंट नहीं पहुँचती, तब तक हम लोग उस चीज़ों को ज़्यादा सीरियसली नहीं लेते हैं। तो सितंबर तक आई थिंक और डेटा आएगी और ड्रॉप आउट होगा वॉल्यूम के अंदर, तो शायद सेबी कुछ एक्शन ले सकती है या सितंबर से पहले पहले कुछ एक्शन हो जाए। अगर नहीं होता है तो हमारे पास सॉल्यूशन वही है कि हम लोग छोटे टारगेट्स के लिए काम करें और क्वांटिटी बढ़ाएं, और कोई ऑप्शन ही नहीं है हमारे पास, कैपिटल बढ़ाना पड़ेगा। रेस्ट अगर हम ऑप्शंस की बात करें तो ऑप्शंस बाइंग करना मेरे हिसाब से, ये मैंने लास्ट जब मैंने आज से छः महीना पहले वीडियो बनाई थी रिगार्डिंग सेबी रूल्स के लिए, आप चाह के देख सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे देता हूँ। तो वहाँ पर मैंने विथ एग्जाम्पल आपको ये चीज़ समझा दिया था कि ट्रेडर्स कभी भी ध्यान रखना, या जो भी वेबिनार भी ज्वाइन करते हैं मैं उनको पहले फर्स्ट डे पे ही समझा देता हूँ कि ऑप्शन बाइंग, अब जैसे मैंने bank nifty यहाँ पर हमने शॉर्ट की है तो मैं क्या इसके बदले पुट ऑप्शन बाय कर लूँ? नहीं होगा ट्रेडर्स। यहाँ पर जो ये साइडवेज वगैरह होते हैं ना मार्केट, और स्पेशली जब आपका विक नीचे की तरफ आ रहा है तो आप अच्छे अच्छे सेटअप के अंदर लॉस कर देते हो। इतना ईजी नहीं होता ऑप्शन बाइंग करके पैसा कमाना। एक हद तक कम नॉलेज के साथ ऑप्शन सेलिंग में साइडवेज मार्केट में कोई भी पैसा कमा लेता है, but option buying is a very difficult job, इतना इजी जॉब नहीं है, बहुत लोग पैसा खो देते हैं उसके अंदर। ऑलराइट, सो अभी और कोई ऑप्शन है नहीं, थोड़ा वेट करेंगे, let's see, let's hope for the best कि सेबी कुछ फेवर में डिसीजन लेके आए, नहीं तो हमारे पास और कोई ऑप्शन होगा नहीं सिवाय क्वांटिटी थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा एंड टारगेट पॉइंट्स जो हमको थोड़े वो कम करने पड़ेंगे, या तो हम nifty के ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे वो टाइम पे जो फेवरेबल कंडीशंस के हिसाब से मैं डिसीजन लेने वाला हूँ। एज ऑफ नाउ मैंने कुछ भी चेंज नहीं किया हुआ है, ना ही मैं ऑप्शन ट्रेड करूँगा। कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि अगर आपको क्वांटिटी बढ़ानी है फ्यूचर में तो put option at the money और इन द मनी वाला को जैसे सजेस्ट किया था लेने के लिए, तो उसमें भी दिक्कत वही है कहीं ना कहीं। और पहले ही ऑलरेडी हम लोग, मैं टू फिफ्टी थ्री हंड्रेड क्वान्टिटी में कर रहा हूँ तो ब्रोकरेज टैक्सेस काफ़ी ज़्यादा लगते हैं कंपेरेटिवली, एसटीटी सबसे ज़्यादा लगती है, तो उसमें और अगर मैं अपना कॉस्ट बढ़ाऊँ तो लॉजिक नहीं है, प्रॉफिट मेरे एकदम नैरो डाउन हो जाएंगे उसमें, तो लॉजिक नहीं है। जितना कैपिटल है उस हिसाब से ट्रेड करना ही बेटर है। लिवरेज के चक्कर में चले जाओ और वो ऑप्शंस वगैरह बाय करो तो मेरे हिसाब से वो लॉजिकल नहीं है। हो सकता है कोई कंफर्टेबल फील करे, बट मैं उसमें कंफर्टेबल फील नहीं कर रहा हूँ, तो इसलिए मैं वो नहीं कर रहा हूँ सब चीज़ें। जो मेरे पास कैपिटल है उस हिसाब से मैं ट्रेड करूँगा। ज़्यादा कैपिटल लगता है तो मैं ज़्यादा कैपिटल लगा दूंगा। देखिए अगर आपके पास कैपिटल नहीं है तो व्हाट यू कैन डू, छोटी क्वांटिटी में ट्रेड कर सकते हो, लिमिटेड, धीरे धीरे प्रॉफिट कमाते जाओ मार्केट से ही, और फिर वो मार्केट में लगाओ, और कोई इसके अलावा ऑप्शन नहीं है। आप, मैंने ऐसे काफ़ी सुना है मार्केट में कि कोई इंटरेस्ट पे पैसा लेके आता है, कोई क्या कर रहा है, वो बहुत गलत थिंकिंग है ट्रेडर्स। खुद का पैसा कमाओ, अपने जेब से पैसा, खुद की मेहनत की जो कमाई होती है ना, आप कहीं पे भी आप जॉब करते हो, आप वहाँ से इनकम कमाते हो, तो वो आप बिंदास खर्चा करते हो, किसी को आपको जवाब देने की ज़रूरत नहीं है। तो सेम चीज़ मार्केट में भी आपको अप्लाई करना चाहिए। मार्केट से पैसा कमाया आपने, किसी की लाइक बिना मदद के आपने पैसा वो कमाया है, तो वो पैसा एज एन अपना कैपिटल रखो और उसके बिहाफ पे ट्रेड करो। अगर लॉस होता भी है तो आपको कोई ब्लेम नहीं कर सकता, आपसे कोई सवाल नहीं पूछ सकता, राइट। कुछ स्टूडेंट्स भी होते हैं अपने पेरेंट्स से, या कुछ हाउसवाइफ्स होते हैं, वो अपने हस्बैंड से पैसे लेके आते हैं और फिर लॉसेस कर देते हैं और फिर पूछते हैं कि अब हम क्या करें। तो बिल्कुल भी पहली बात तो अगर आपके वो खुद के पैसे नहीं है, इवन दो आपके वो ब्लड रिलेशन में है और आप उनसे पैसे ले रहे हो, तो वो नहीं समझ पाएंगे आपकी चीज़ की ट्रेडिंग में लॉस कैसा होता है, कैसे एक बटन दबाया, अब मैंने एक बटन दबाया और मेरा यहाँ पर थर्टी हंड्रेड रुपीज़ लॉस चल रहा है। तो रियल लाइफ में हम इतना क्विकली पैसा खर्च नहीं करते हैं या हमारे जेब से निकलता नहीं है, राइट। तो ट्रेडिंग जो है एक एज एन जो इस फील्ड में अंदर अंदर है, इन्वॉल्व है, सिर्फ वो ही समझ सकता है कि हाँ क्या लॉस है, क्या प्रॉफिट है, क्या है bank nifty, कितना जल्दी पैसा बनता है, कितना पैसा जल्दी गंवाते हैं हम लोग। तो ये सब चीज़ें जो ट्रेडर है, जो इस फील्ड में है अंदर, उसी को समझ में आएगा। तो if you are a student और अ हाउस वाइफ, तो थोड़ा सा एक छोटा कैपिटल लो और छोटे क्वांटिटी से स्टार्ट करो। आपको पहले सीखना है, समझना है, उसके बाद एक बार आपको समझ में आता है, then you can prove, you can show books to your parents और your husband, then he can like invest कि हाँ चलो अब इतना अच्छे से चल रहा है, so this can be our other source of income also और one of the source of income also. Simple, alright. I think इसने अब ये ब्रेकआउट जैसे बनाया हुआ है, ये ऊपर की तरफ तैयारी कर रहा है ब्रेकआउट का। भले ही ब्रेकआउट बनाया, भले ही ये लेवल्स तक आए, एक बार डिसीजन ले लिया हमने शॉर्ट का तो हम लोग उसमें रुके रहेंगे। Stop loss and target intact है, 350 का स्टॉप लॉस है, 125 का टारगेट है। सेटअप क्या था, सेटअप में देखिए आपको यहाँ पर बता देता हूँ। ये लेवल्स पे एक तो मैंने नीचे से फिबोनाची लगाया, तो यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि अभी भी यहाँ पर देखो गैप है, इसने 23.6% को टच नहीं किया, तो कहीं ना कहीं वो नीचे आ सकता है, वो थिंकिंग है। साथ में मैंने यहाँ पर देखा, देखिए ट्रेडर्स, ये एक रेजिस्टेंस जोन है, ये आपने यहाँ पर जो हमने लगाया हुआ है, this is my resistance zone, resistance resistance resistance. यहाँ पर एक बहुत अच्छा क्लियरली सेल ऑफ का साइन आया था, तो इसलिए मैंने फाइनली ये लेवल्स के आसपास शॉर्ट किया हुआ। आई थिंक, uh, 292 के आसपास आया हुआ है, 350 का अपना स्टॉप लॉस है, 312, 308 के आसपास आया हुआ है। दैट्स ओके, कोई इशू की बात नहीं है, आराम से रुकेंगे हम, प्रॉपर स्टॉप लॉस पे निकलेंगे, प्रॉपर टारगेट। इन लोग आई थिंक अभी इन लोगों का स्टॉप लॉस जो है यहाँ पर पड़ा होगा, वो हिट हो चुका है, हमने थोड़ा सा ऊपर लगाया हुआ स्टॉप लॉस। ऑल राइट, हम यहाँ पर खड़े हैं, इससे भी ऊपर। ओके, देखिए यहाँ पर उनका स्टॉप लॉस हिट हो चुका है। और लेट्स सी कि ये लेवल्स भी हिट करके जाता है क्या। वो ऑलमोस्ट 325 के आसपास आया हुआ है, 19,000 के आसपास लॉस चल रहा है, 20,000, 350 का स्टॉप लॉस है एंड 125 का हमारा टारगेट है। अब अगर वो यहाँ से घूम के नीचे की तरफ आता है, हमारे, अ, रेट्स के आसपास आता है, so we will trail our stop loss, stop loss और कम कर देंगे, रिस्क अपनी यहाँ पर कम कर देंगे, आर आर रेशो बढ़ा देंगे। 17-19,000 के आसपास चल रहा है। लेट्स सी ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ऑल राइट ट्रेडर्स, यहाँ पर ट्रिगर हो चुका है 350 लेवल। मार्केट ने बहुत अच्छी रिकवरी दिखाई है, ये कैंसिल कर दिया, शॉर्ट कवरिंग हो चुकी है मार्केट के अंदर, स्मूथली पूरा वन साइड मोमेंटम दिखा दिया इसने। देखिए यहाँ पर ये ब्रेकआउट के बाद ही उसने पावर दिखाया। That's okay traders, part of game है। कैलकुलेशन रॉन्ग हो गई, ये लेवल्स पे रेजिस्टेंस का एक्चुअली थिंकिंग थी मेरी, नहीं हुआ। अब इसने मार्केट ने क्या किया एक्चुअली, यहाँ टेस्ट कर लिया, यहाँ टेस्ट कर लिया, ये भी टेस्ट था, यहाँ से फॉल आने के बदले देखिए मैंने एक ये भी ट्रेंड लाइन बनाई है, तो मतलब उसने कहीं ना कहीं एक एंगल बनाया था, ये यहाँ पर टच किया उसने, फॉल करना चाहिए था बट वो फॉल नहीं, उसके पहले ही वो निकल गया वो और ऊपर की तरफ निकल गया। बहुत ही सिंपल सी मिस्टेक थी मेरी यहाँ पर कि ये थिंकिंग मैंने रखी कि यहाँ पर रिजेक्शन, यहाँ रिजेक्शन, यहाँ रिजेक्शन आने के बाद वो फॉल कर देगा, फॉल नहीं किया, सिंपली उसने अपसाइड मोमेंटम करके ये शॉर्ट कवरिंग कर दिया और कोई भी मिस्टेक नहीं थी इस सेटअप के अंदर, सिंपल सी मिस्टेक थी। स्टॉप लॉस एडमिन का यहाँ पर ट्रिगर हो चुका है and we have booked around 27,425 rupees. Alright, thanks for watching. Video अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर देना। Will see in the next video.